Hello everyone, welcome to all of you. हम लोग कवर करेंगे Nalanda open university के जो 2021 के जो रिजल्ट अपडेट है उसके बारे में डिस्कस करेंगे, जो 2022 के मार्च में यहाँ पे examination पार्ट वन के कंडक्ट किए गए हैं, जो कि बी एस सी, बी ए और बी कॉम का यहाँ पे कंडक्ट किए गए हैं। तो इन सभी का जो रिजल्ट कब यहाँ पे प्रकाशित होंगे, कुछ सब्जेक्ट का अभी यहाँ पे एग्ज़ाम भी बाकी है, तो अप्रैल फर्स्ट वीक में उनको भी यहाँ पे कंडक्ट कर लिया जाएगा और उसके बाद आपका बच जाता है रिजल्ट। तो वैसे जो मेन मेन सब्जेक्ट है लगभग यहाँ पे एग्ज़ाम हो चुके हैं, तो अब रिजल्ट का इंतज़ार है। तो देखिए इसका रिजल्ट बहुत जल्द यहाँ पे आने वाला है। ऐसा नहीं कि जो पिछली बार दो हज़ार दो हज़ार बीस वाला जो एग्जामिनेशन कंडक्ट 2021 में किए गए थे उसका काफ़ी डिले हुआ था। उसका रीज़न था कि बीच में लॉकडाउन लग लग आ गया था और उसका यही कारण है कि काफ़ी लंबे वक्त से लगभग छः महीने के बाद कुछ अप्रैल में कंडक्ट किए गए, फिर अगस्त में examination हुए, तो इस कारण से अक्टूबर नवंबर में जाकर उसका रिजल्ट आया था। तो काफ़ी वक्त लग गया था, लगभग एक साल जो है कि उस एग्ज़ाम प्रोसेस ही रह गया था। सात से आठ महीने के बाद वहाँ पे रिजल्ट आया। तो ऐसे में इस तरीके से यहाँ पे रिजल्ट को जारी नहीं किया जाएगा। यहाँ पे डायरेक्ट आपका यहाँ पे एग्ज़ाम सभी जो है कि अभी कंडक्ट हो चुके हैं। और पिछले बार हुआ क्या था कि बीच में कुछ सब्जेक्ट बच गए थे, जिस कारण से मार्च अप्रैल के बाद अगस्त में examination हुए थे। तो यहाँ पे आपका examination प्रॉपर तरीके से हो चुका है और कुछ का बाकी है, तो उसका भी बहुत जल्द ही विद इन वीक यहाँ पे आपका examination हो जाएगा और उसके बाद सिर्फ रिजल्ट बनाने का काम चलेगा और काफ़ी तेज़ी से यहाँ पे रिजल्ट भी आपको आएगा। चूँकि यहाँ पे 2022 का भी यहाँ पे examination कंडक्ट कराने हैं, तो उम्मीद है कि 2022 का भी examination जून जुलाई तक यहाँ पे अगस्त तक यहाँ पे आपका examination फॉर्म भरना ये सब होकर और अगस्त सितंबर तक यहाँ पे आपका एग्ज़ाम भी हो जाए। तो उम्मीद तो यही है कि आपका दिसंबर तक यानी कि अक्टूबर नवंबर तक आपका सेशन भी, नवंबर तक आपका सेशन 2022 का कंप्लीट कर लिया जाएगा। और इस तरीके से 2023 का examination है वो अपने प्रॉपर समय से जो मार्च में examination कंडक्ट करती है एन ओ यू, पहले जो कोरोना से पहले मार्च अप्रैल में examination कंडक्ट करके और अप्रैल मई मई तक यहाँ पे रिजल्ट फाइनल कर देती थी। तो वही मैं चाहूँगा कि आ, बहुत जल्द अपने आ, जो पटरी था, जो पहले जिस तरीके से examination था, जो शेड्यूल था, और अपने पटरी पर एन ओ यू आए, ताकि बच्चों का जो भविष्य है वो आगे की ओर उज्जवल हो। आ, इस तरीके से यदि रहा तो काफ़ी यहाँ पे डिले हो चुका था, एक से डेढ़ साल यहाँ पे डिले हो चुका था, लेकिन 2021 का examination हो चुका है। अब इसके बाद 2022 का हो गया examination, जस्ट उसके बाद 2023 का आपको उम्मीद है कि आपको जो सही समय पे 2023 का examination जो मार्च अप्रैल में होते थे वो हो जाएगा, यदि सब कुछ सही रहा, यदि बीच में लॉकडाउन की स्थिति नहीं आई तो।
उम्मीद है कि आपका रिजल्ट भी बहुत जल्द ही यहाँ आएगा। रिजल्ट के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो यहाँ पे अप्रैल लास्ट तक कुछ सब्जेक्ट का रिजल्ट भी आ सकता है और मई, मई के प्रथम सप्ताह में आपको रिजल्ट सभी लगभग सब्जेक्ट को देखने को मिल जाएगा या मिड तक। तो आपका अप्रैल लास्ट से ही आपका रिजल्ट देखना शुरू हो जाएगा कुछ सब्जेक्ट का। तो जैसे ही इसका जो भी एग्जामिनेशन अभी बचे हुए हैं वो हो जाते हैं और तो उसके बाद आपका रिजल्ट के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे। फ़िलहाल उम्मीद है कि आपका एक महीने से डेढ़ महीने के बीच आपका यहाँ पे रिजल्ट आएगा और देन आपको तीन से चार महीने के बाद आपका, आपका जो सेकेंड एग्जामिनेशन है 2022 का एग्जामिनेशन वो भी आपका कंडक्ट हो जाएगा। जो भी सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग अपने सब्जेक्ट का तैयारी करते रहें और रिजल्ट यदि आपने अच्छा दिया है, एग्जामिनेशन पेपर अच्छे गए हैं तो आपका निश्चित तौर पे रिजल्ट भी बेहतर आएगा। तो उम्मीद है इसी के साथ जल्द आपका रिजल्ट आए। जो भी अपडेट होगा मैं आपको फर्दर अपडेट दूंगा। Thank you.